हाय एवरीवन, जब से आप सबकी सिमुलेटेड रैंक्स आई हैं तब से आपने मेरा डीएम एकदम भर दिया है कि दीदी मुझे कॉलेज मिलेगा नहीं मिलेगा, मुझे क्या करना चाहिए, मेरा इतना स्कोर बन रहा है, इतनी रैंक है, क्या मुझे अपनी प्रेफरेंस शीट में चेंजेस कर देने चाहिए। रुको, इस वीडियो में सब कुछ बताऊंगी। ऑल्दो मैं लाइव भी आई थी बट इस वीडियो में आपको सारी चीज़ें बता दूंगी कि कैसे आपको अपनी प्रेफरेंस शीट में चेंजेस करने हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको बता दूं कि आपकी Preference Change Window start हो गई है। इन केस किसी बच्चे की प्रेफरेंस शीट में कुछ गलतियां थी या कुछ आप ऐड करना चाह रहे हो, डिलीट करना चाह रहे हो, रीअरेंज करना चाह रहे हो, बेसिकली जो भी करना चाह रहे हो आप कर सकते हो, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। अब अगर मैं बात करूं आपकी रैंक्स की, तो आपने जितने भी कोर्सेज अपनी प्रेफरेंस लिस्ट में ऐड करे थे उन सभी कोर्सेज की इंडिविजुअल रैंक आपको अपने डैशबोर्ड में देखने को मिल रही है एंड वो आपकी कॉमन रैंक है। कॉमन रैंक का मतलब क्या है? उस रैंक में जनरल कैटेगरी के बच्चे, EWS, OBC, ST, SC जितने भी रिजर्वेशन हैं जो दिल्ली यूनिवर्सिटी ने दिए थे, सभी बच्चे इंक्लूडेड हैं, ठीक है। तो मान लो अगर कहीं 30-40 हज़ार बच्चों ने बीकॉम ऑनर्स टारगेट करा था, हाइपोथेटिकल एग्जांपल है, ठीक है, तो उन बच्चों के बीच में आप कहाँ लाए करते हो वो आपकी रैंक है। अब दीदी मेरी तो बहुत ज़्यादा रैंक आ रही है तो मुझे तो चेंज कर देना चाहिए, मुझे कोई और कॉलेज ले लेना चाहिए, मुझे तो du मिलेगा ही नहीं, मेरा तो स्कोर बन रहा था 700, मेरी रैंक आ गई है 5000, क्या मुझे कॉलेज मिलेगा? टेंशन नहीं लो, ज़रूर मिलेगा यार, 700 is a good score. मैंने कल के ही वीडियो में आपको सेफ स्कोर या फिर कह लो एक्सपेक्टेड कट ऑफ बताई थी, तो अगर आपने वो नहीं देखा वो देख लो, आपको बहुत ज़्यादा आइडिया मिल जाएगा। अब देखो यार, आपने भी अपनी प्रेफरेंस लिस्ट में कितने सारे कोर्सेज ऐड करे होंगे। जिसको बीकॉम ऑनर्स करना होता है वो बच्चा बीकॉम प्रोग्राम डेफिनेटली अपनी प्रेफरेंस लिस्ट में रखता है, ठीक है। फॉर एग्जांपल किसी को अगर BA honours pol science करनी है तो वो बच्चा हिस्ट्री ऑनर्स ज़रूर अपनी प्रेफरेंस लिस्ट में रखता है। सेम गोज विद साइंस वाले कोर्सेज। जिस बच्चे को जूलॉजी ऑनर्स करना है वो बच्चा बॉटनी भी रखता है, लाइफ साइंसेज भी रखता है, बल्कि और सारे ऑप्शंस रखता है। तो क्या होता है ना, अल्टीमेटली आप दिल्ली यूनिवर्सिटी के एक कॉलेज के अंदर एक कोर्स की एक सीट ले रहे होगे, तो जो बाकी आपकी रैंक्स है ना वो दूसरे बच्चे की रैंक भी अफेक्ट करती हैं, ठीक है। तो इससे टेंशन मत लो कि यार मेरी बहुत ज़्यादा रैंक आ गई है, ये हो गया वो हो गया, नहीं, बच्चों ने वो सारे कोर्सेज अपनी प्रेफरेंस लिस्ट में ऐड करे हैं, ठीक है, ले नहीं लिए हैं। There is a difference, ठीक है। अगर कोई बच्चा बीकॉम भी भर रहा है, बीकॉम ऑनर्स भी भर रहा है, तो उसमें से एक ही सीट लेगा ना, बाकी तो उसकी जो रैंक दिखा रही है वेस्ट हो जाएगी। एंड सेकेंड थिंग कि जो रैंक है इसको एकदम फाइनल नहीं मान के चलना है, ठीक है। क्यों नहीं मान के चलना है? क्योंकि आपके पास अभी Preference Change Window आ गई है। अब आप लोग अपनी रैंक को देख के चेंजेस करोगे, क्या चेंजेस करने हैं वो मैं बताऊंगी, 2 मिनट रुकना, ठीक है। बट अभी मान लो किसी ने और कोई कोर्स ऐड कर दिया या फिर कोई कोर्स डिलीट कर दिया, तो आपकी रैंक तो चेंज हो जाएगी, क्योंकि अगर एक बच्चा भी वो कोर्स हटा देता है अपनी प्रेफरेंस लिस्ट से जो आप टारगेट कर रहे हो, तो हो सकता है आपकी रैंक एक नंबर बढ़ जाए या कम हो जाए, ठीक है, डिपेंड्स, ठीक है। तो ऐसे एक एक बच्चा आपकी रैंक को अफेक्ट करता है, इसलिए परेशान नहीं होना है, ठीक है। रैंक is just कि आप कहाँ स्टैंड करते हो हज़ारों बच्चों में से। अब बात करते हैं कि हमें अपनी प्रेफरेंस लिस्ट कैसे चेंज करनी है। देखो, आपको अपनी प्रेफरेंस लिस्ट आइडियली ही रखनी है, नॉर्थ फिर then आपका south then off then evening colleges. ऐसा क्यों करना है ये सब मैं बहुत पहले ही डिस्कस कर चुकी हूँ। अगर आपको वो चाहिए तो आप वो सारे वीडियो देख लेना, मैंने पहले ही डाल दिए हैं। अब आपको प्रेफरेंस लिस्ट में मैं एक दो ही चीज़ सजेस्ट करूँगी जो आप कर सकते हो। फर्स्ट ऑफ ऑल, अगर आपने by mistake less courses add करे हैं, आपका स्कोर कम है, तो प्लीज़ मेक श्योर कि आप कोर्सेज ऐड कर दो। सेकेंड थिंग, अब आपको दिख गया है कि आप कहाँ लाई कर रहे हो, आपकी रैंक क्या है। तो अगर आप ऐसा सोच रहे थे कि मुझे तो सिर्फ नॉर्थ कैंपस मिल जाएगा या तो मुझे सिर्फ साउथ कैंपस तो आराम से मिल जाएगा, एंड आपने ऑफ कैंपस ऐड ही नहीं करे थे, इवनिंग कॉलेजेस ऐड ही नहीं करे थे, जाओ ऐड कर लो, क्योंकि आपको अब समझ में आ रहा होगा कि 20-30 हज़ार रैंक बन रही है तो मुझे डेफिनेटली नॉर्थ कैंपस या साउथ कैंपस नहीं मिलने वाला है। तो इसीलिए अगर आपने कॉलेजेस ऐड नहीं करे थे, कॉलेजेस ऐड कर लो। अगर आपने कोर्स ऐड नहीं करे थे जो आपको करना था वो ऐड कर लो। एंड थर्ड थिंग is कि अगर आपको लग रहा है कि जितने भी कोर्सेज आपने ऐड करे हैं उनमें से तो आप कहीं भी लाई नहीं कर रहे हो, आपकी रैंक कहीं 30,000 40,000 जा रही है, तो और बैकअप कोर्सेज ऐड कर लो। इससे आपके Delhi University में आने के चांसेस बढ़ जाते हैं। पक्का कुछ नहीं होता है, गारंटी किसी चीज़ की नहीं होती है, बस हाँ आपके चांसेस इंक्रीज हो जाते हैं, ठीक है। वन लास्ट थिंग जो मैं आपको और सजेस्ट करूँगी that would be कि अगर मान लो आपको ऑनर्स कोर्स करना था बट आपको लग रहा था कि नहीं मुझे इस स्कोर में ऑनर्स कोर्स तो नहीं मिलेंगे, इसलिए मैं प्रोग्राम कोर्स ऐड कर देती हूँ या कर देता हूँ, एंड अब आपको रैंक देख के लग रहा है कि नहीं मुझे ऑनर्स कोर्स तो मिल सकता है, अच्छी खासी रैंक बन गई है मेरी ऑनर्स कोर्स में भी, तो उस केस में आप क्या करो कि थोड़ा सा ऑनर्स कोर्स आप ऊपर रख सकते हो, ठीक है। एंड अगर आप लोग मुझसे ये पूछो कि दीदी सेफ रैंक क्या है, तो ऐसा कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है। जिस बच्चे का 700 स्कोर आ रहा है, अगर वो बच्चे की रैंक 5000 बन रही है, तो सोच लो जिसका स्कोर 600 है उसकी रैंक कितनी हज़ारों में बनेगी। बट ऐसा तो नहीं है ना कि 700 और 600 वाले बच्चों को कॉलेज नहीं मिलेगा। 700 वालों के चांसेस हैं कि वो साउथ कैंपस जाए, 600 वाले के चांसेस हैं कि वो ऑफ कैंपस या इवनिंग कॉलेज में जाए। General category depends upon course, ठीक है। इसका मैंने डिटेल वीडियो डाल दिया, तो आप वो जाके देख लो, उससे आपको बहुत ज़्यादा आइडिया लग जाएगा। I hope आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। एंड अगर कोई और भी डाउट होता है तो let me know in the comment box. मैं कल भी आऊँगी लाइव, तो आपके जितने भी डाउट्स हैं तो आप पूछ लेना। एंड आपकी कल करेक्शन विंडो अपने आप ख़त्म हो जाएगी, सारी चीज़ें ऑटो लॉक हो जाएंगी। तो मेक श्योर कि आप सेव एंड सबमिट ज़रूर कर देना अपनी प्रेफरेंसेस को, ठीक है, नहीं तो उसके बाद आपको कोई और मौका नहीं दिया जाएगा। I hope आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ आ गई होंगी। एंड टेंशन नहीं लो यार, ठीक है, आराम से चीज़ें करो। कम स्कोर है तो बैकअप रखो, टेंशन लेने से कुछ नहीं होगा। आपको यहाँ पे स्मार्टली वर्क करना है, ठीक है, स्मार्ट मूव लेना है। So yeah all the very best, bye.